नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे YouTube के चैनल Brijesh Bhandari में। और इसमें एक सीरीज चल रही है Ek Aur Vartalap, और Ek Aur Vartalap में हमारे आज के मेहमान हैं संतोष नायर जी। संतोष नायर जी संगीत के क्षेत्र में काम करते हैं, वो कंपोज़र हैं, अरेंजर हैं और एक चीज़ और जो कि वो प्रोग्रामर हैं। इसके बारे में हम सर से ज़रूर जानेंगे क्योंकि ये शब्द हमारे जानने वाले, हमारे सुनने वाले, देखने वाले लोगों के लिए थोड़ा सा नया है। प्रोग्रामर क्या होता है, क्योंकि because हम लोगों को जितना भी पता है कि सॉफ्टवेयर प्रोग्रामर्स होते हैं मोस्टली, बट सर से ज़रूर जानेंगे कि प्रोग्रामर, म्यूज़िक प्रोग्रामर का क्या काम होता है, वो क्या होता है। आइए उनका मैं अपने इस प्रोग्राम में स्वागत करता हूँ। नमस्कार sir.
Thank you, thank you for having me on the show.
हाँ आ, sir, जैसे आप म्यूज़िक में हैं और पिछले काफ़ी लंबे समय से आप म्यूज़िक कर रहे हैं, तो अगर मैं ये पूछूं और ये मैं जानना चाहूं आपसे, या एक, एक ये है कि आपकी शुरुआत कैसे हुई और आपको हॉबी कैसे हुई, इंटरेस्ट कैसे आपका म्यूज़िक में आया?
Thank you so much. Okay, let me start by saying that जो हॉबी वाली बात है, हॉबी और जो इंटरेस्ट है वो uh, मैं सिक्स स्टैंडर्ड में था और स्कूल uh, गया था, डे का स्कूल का फर्स्ट डे था।
हम्म, हम्म,
स्कूल से वापस आ रहा था तब uh, हमारे बिल्डिंग के नीचे मैं बारिश हो रही थी हल्की फुल्की, तो मैं पानी में खेल रहा था। तो मेरे पीछे एक रिक्शा वाला था, वहाँ एक पनवाड़ी की दुकान थी, वहाँ से वो बंदा पान लेके निकला और उसने अपना कंट्रोल खो दिया, उसने मुझे डैश कर गया मुझे वो मेरे मेरा एक्सीडेंट हुआ था।
हम्म, हम्म, ओके। हम्म,
सो वहाँ फिर मेरे पिताजी आए और मतलब मेरे दोस्त लोग आए, मुझे फिर हॉस्पिटल लेके गए।
हम्म, हम्म,
हॉस्पिटल से जब मैं घर आया तो कुछ करने के लिए था नहीं, तो मेरे पिताजी ने एक एक इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट था उस ज़माने में, मैं बहुत साल पहले की बात बता रहा हूँ, तो उन्होंने ला के दिया था।
हम्म, हम्म,
तो घर बैठे करता क्या मैं, तो वो बुक देख देख के मैंने खुद उसमें ऐसे कुछ ट्यून्स जो नंबर के हिसाब से मैं नम, वहाँ नम, नंबर था उसके ऊपर, वो देख देख के मैंने कुछ गाने सीखे।
हम्म, हम्म,
उस साल आ, हमारा कंपटीशन था स्कूल में सिक्स स्टैंडर्ड में, सो आई केम फर्स्ट, मैंने जनगण मन बजाया था।
हम्म,
सो सो खैर वो शुरुआत थी।
ओके।
फिर उसके बाद स्कूल के जो प्रोग्राम्स होते थे उसमें मुझे पार्टिसिपेट करने के लिए कहा गया हमारे म्यूज़िक टीचर ने।
हम्म, हम्म,
तो इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन्स में we started you know participating.
hmm, हम्म,
वहाँ से फिर टेंथ स्टैंडर्ड के जब छुट्टियाँ चल रही थी तब <clears throat> दो बंदे मेरे पास आए, उनको तभी ये एटीज़ लेट एटीज़ में पॉप कल्चर शुरू हुआ था।
हम्म, हम्म,
तो उन्होंने कहा कि हम पॉप करना मतलब कुछ करना चाहते हैं म्यूज़िक में, तो आपके किसने बताया था कि मेरे पास कीबोर्ड है, तो they wanted a keyboardist.
हम्म, हम्म, Okay.
हालांकि मैं मैंने जब शुरुआत की थी मैं इतना कुछ बजाता नहीं था कीबोर्ड।
हम्म, हम्म,
तो उन्होंने कहा कि आप साथ में काम करेंगे, मैंने हाँ करेंगे।
हम्म,
फिर हमने कुछ कुछ महीनों तक साथ में काम किया। तब we went to a recording studio, हमने कुछ लाइव रिकॉर्ड, एक कोई ड्रमर था, एक गिटारिस्ट था, मैं कीबोर्ड पे था, तो एक एक बंदा था जो लिखता था, उसने गाया लिखा, खैर वो हो गया।
हम्म, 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 हम्म,
इस दौरान हाँ मेरी और दोस्ती हुई दो तीन दोस्तों मतलब फ्रेंड मतलब लोगों से।
हम्म,
तो फिर हम लोग शाम को ना ऐसे वेडनेसडेज को शाम को बैठ के हम लोग हमारे बहुत बहुत करीबी मित्र हैं मेरे, उनका नाम है मिलिंद रायकर, पंडित मिलिंद रायकर, वायलिनिस्ट है, क्लासिकल वायलिनिस्ट, काफ़ी बड़ा नाम है उनका।
हम्म। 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 हम्म।
तो उनके, उनका घर था, तो वहाँ पर बैठ के हम लोग वेडनेसडे को बैठ के हम लोग म्यूज़िक कंपोज करते थे।
हम्म।
तो हमारे, मेरे और एक मित्र थे श्रीराम अय्यर।
हम्म।
तो Shriram used to work in Churchgate, और एक दिन वो जब चर्च गेट से आ रहे थे तो बैठ के कुछ तो स्क्रिबल कर रहे थे, तो उनके पीछे एक बंदा खड़ा था, उनका नाम था, अब खैर नाम अभी बता देता हूँ क्या है, उनका नाम मिस्टर मनोहर अय्यर, जो मेरे मेंटर भी हैं अभी, जिनकी वजह से मैं जो हूँ आज उनकी वजह से हूँ।
okay. हम्म। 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 हम्म।
तो वो पीछे खड़े हुए थे, उन्होंने देखा कि आप जो लिख रहे हो वो ठीक नहीं है, आप हिंदी गलत है ये आप, तो उन्होंने पीछे देख के बोला आप कौन है?
अच्छा। हम्म।
बोला मैं भी थोड़ा बहुत लिखता हूँ।
हम्म।
अच्छा तो आप हमारे सिटिंग रूम में आइए शाम को। हालांकि कुछ भी नहीं था, मैं 88 की 99 की बात बता रहा हूँ।
हाँ हाँ।
<clears throat> तो फिर वो आए, शाम को आए, मैंने दो गाने उनको कंपोज करके दिए। तो उन्होंने अपने, अपने पास उनका एक रिकॉर्डर होता था हमेशा मनोहर जी के पास, मनोहर जी ने वो गाने रिकॉर्ड किए, चले गए।
हाँ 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 हाँ।
I D B I में ऑफिसर थे वो, I D B I में, एंड लिखने का शौक था उनको।
hmm. हम्म।
एंड, uh, गए, दो दिन बाद उन्होंने मुझे फ़ोन किया और बोला कि आपका गाना रेडी है।
हम्म।
तो I was so excited, you know my song was written, so I was so happy. वो शुरुआत थी मनोहर अय्यर जी से मिलना। फिर मनोहर अय्यर जी ने बहुत सारे, अ, अ, तब जो दौर था, पॉप दौर था, जितने भी बड़े-बड़े स्टार्स हैं, शान, लवोलॉजी उनका गाना है, अम, अनाइडा, महनाज, मिस इंडिया उनका है, उआ उआ उनका, उनका मतलब वो पूरे दौर में उन्होंने बहुत काम किया।
हम्म। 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 हम्म।
तब उन्होंने मुझे, अ, ये जो म्यूज़िक कंपनी थी क्रेसेंडो म्यूज़िक, उसके मिस्टर सुरेश थॉमस जो ओनर है उनसे मिलाया।
हम्म। हम्म।
मतलब एक लड़का है, अठारह साल का लड़का है, आप उनको मिलो, वो अच्छा काम करता है।
हम्म। हम्म।
तो, अ, वैसे मेरी शुरुआत हुई। उसके जस्ट पहले मनोहर अय्यर जी ने मुझे उन एक और बंदे से मिलाया था जो ये प्रॉक्टर एंड गैम्बल्स के लिए विक्स के एड्स करता था।
अच्छा, विक्स के ऐड।
हाँ, वो उनकी कंपनी करती थी, चैत्रा लियो बर्नेट करके एजेंसी होती थी।
हम्म। हम्म।
तब उन मनोहर जी के घर पे जाके हम लोग, अ, वो एड्स कंपोज करते थे, जिंगल्स करते थे।
जिंगल। हम्म।
तो वो, अ, चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक, विक्स की गोली लो, विक्स, वो कॉम्पोजिशन मेरी नहीं है, बट हमने कुछ, अ, साउथ के लिए और यहाँ के लिए प्लस बॉम्बे के लिए ये चल मेरे घोड़े टिक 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 ये सब हमने, अ, 1991 में रिकॉर्ड किया था।
हाँ हाँ हाँ। Okay okay.
तो ये मनोहर जी के थ्रू ही हुआ था। वो फिर जो उससे पैसे मिले, मैंने अपने एक स्कूटर खरीदा था अभी, मुझे अभी भी याद है। So he is like a true mentor to me and बहुत उन्होंने मुझे हेल्प किया। फिर उनके थ्रू मैं जी म्यूज़िक में तभी एल्बम शुरू हुए थे, तभी राजू सिंह जो बहुत फेमस, राजू जी बहुत कमाल के कंपोज़र, उन्होंने मुझे मेरा नाम रिकमेंड किया था राजू जी ने, अ, टू, अ, the company जी के लिए हम लोग म्यूज़िक कर रहे थे, वो लोग म्यूज़िक कर रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि एक और बंदा है, आप इनसे भी कराइए।
हम्म।
वैसे मुझे, अ, आठ गाने वहाँ करने, तो it's just started the, uh, Suresh Ramesh ji के पास एनाइडा करके जो आर्टिस्ट थी उनका, फिर पॉप एल्बम जितना भी वो पूरा जो दौर चला सारे मनोहर जी ने लिखा था।
हम्म। उस टाइम पे जितने भी चल रहे थे वो उस टाइम पे पॉप एल्बम्स का ही दौर था। हाँ।
हाँ जी, फिर विकास भल्ला का है दुआ है दुआ, लायन किंग आपने देखा होगा लायन किंग उसका हकुना मटाटा जो बाबा सहगल और अनाडा ने गाया था।
हम्म, लाइन किंग में हाँ। हम्म।
ऐसे बहुत सारे फिर वो चलता गया बहुत दौर चलता गया। I mean I recorded so many songs तभी एक ऐड आया था सहारा का। फिर रिमेंबर 1996 में भारत है हमारा हमें सहारा।
हम्म। हम्म।
वो करने का मौका मिला था through friend of ours agency so खैर वैसे जिंगल्स विंगल्स बहुत फिर वहाँ वो शुरू हुआ।
तो बहुत
तो this is basically how I and वो हॉबी था।
हाँ तो हॉबी से
एंड एंड हाँ my father used to work in Dubai and I had got a job in in his company मैं दुबई गया तो मैंने तो उनके बॉस ने कहा एक काम करो आपका ये अपॉइंटमेंट लेटर मेरे पास है।
hmm. हम्म।
अगर एक साल में आप कुछ नहीं करते तो आज ही आपको जॉब मिल जाएगा।
हम्म।
डैड थोड़े से नाराज़ नाराज़ तो नहीं है, वो चिंतित थे।
हम्म।
94 की बात है ये। मैं गया वहाँ पर, वापस आया मैं मुंबई, कुछ पाँच छः महीने पास मेरा उसको काम नहीं था। फिर मनोहर जी ने मुझे इंट्रोड्यूस कराया यहाँ वहाँ से मुझे और फिर काम कर मिलना हाँ काम मिलना शुरू हुआ।
हम्म, काम मिल गया।
खैर वही था then अभी अभी तक चल रहा है।
चल रहा है, good.
By the grace of God yes
Santosh ji, यहाँ पे मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने जैसे हमारी बातचीत हुई थी तो आपने बताया था कि म्यूज़िक प्रोग्रामर हैं आप, तो अगर मैं इसको सरल शब्दों में अगर समझना समझना चाहूँ तो वो क्या होता है?
हम लोग जब म्यूज़िक कंपोज करते हैं ना तो पिछले पहले वाले दौर में क्या होता था कि आप कंपोज करते हो तो म्यूज़िक डायरेक्टर जैसे होता है वो होता है। फिर एक अरेंजर होता था। अरेंजर का काम यह था कि आपने जो संगीत जो कंपोजिशन बनाई है जो धुन बनाई है जो लिरिक्स के ऊपर जो बनाई है उसके इंट्रो में क्या म्यूज़िक आएगा उसके गाने के पीछे क्या चलेगा क्या रिदम बजेगा मेलोडी क्या होगी हारमोनी क्या होगी वायलिन के पीसेस गिटार के पीसेस जो पूरा जो ऑर्केस्ट्रेशन होता है वो डिसाइड करता था अरेंजर ठीक है ना?
हम्म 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 हम्म
उसके पार्ट्स म्यूज़िक कंपोजर और डायरेक्टर के साथ बैठ के वो एक्सक्यूज मी वो पूरा वो उसको डिज़ाइन करते थे कि कौन सा म्यूज़िक कैसे इंट्रो में अगर समझो बारिश वाला गाना है तो आप कुछ you know वैसा कुछ म्यूज़िक होना चाहिए या लव सॉन्ग है कुछ वैसे कुछ है you know मूड के ऊपर अरेंजर उसको फिर उसको ढालता था ठीक है ना?
हम्म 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 mood के ऊपर हाँ जो म्यूज़ का काम हाँ।
तो ये होता था। प्रोग्रामर वाली जो बात है इसके मतलब जैसे IT professionals आप भी हो आप जब कोई सॉफ्टवेयर लिखते हो तो you write a program okay तो you program the entire thing तो म्यूज़िक में भी ऐसे ही होता है।
हम्म हम्म okay hmm ओके।
जैसे मैंने गाना बनाया कोई भी एक धुन बनाई मैंने तो उसको डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन आते हैं आजकल जो सॉफ्टवेयर म्यूज़िक के सॉफ्टवेयर होते हैं इसके अंदर ट्रैक्स होते हैं ओके और उसके अंदर इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जैसे पियानो ड्रम्स बहुत सारे हज़ारों इंस्ट्रूमेंट्स हैं।
हम्म हम्म ओके। हम्म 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 हम्म
तो आप उसको लेके जैसे पियानो लिया है मैंने और एक उसमें पूरा वो उसमें it's like like a place where you can do the entire music production इसलिए इसको डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन कहते हैं।
हम्म okay.
Digital because it's software based ओके तो उसमें आप आपने अपना रिदम बना दिया, ड्रम्स है उसके अंदर, आपको इंडियन परकशंस के लिए इंडियन सॉफ्टवेयर आता है जिसमें तबला वबला आप उसमें प्रोग्राम कर सकते हो।
okay.
तो ये गाना जब हम कंपोज करते हैं तो जो अरेंजर का काम था ना, तो मैं खुद बैठता हूँ कि अच्छा ये मेरा कॉम्पोजिशन है।
हम्म हम्म
इंट्रो में मुझे लगता है कि पियानो का एक एट बार से कुछ सोलो होना चाहिए, फिर वो चार बार के बाद वहाँ से वायलिन्स आएंगे, फिर गाना आएगा।
पीस हो जाए हाँ। हम्म।
तो ये सब डिजाइनिंग होता है सॉफ्टवेयर के ऊपर। तो ये होता है प्रोग्रामर का काम।
ये होता है प्रोग्राम।
फिर हम जाते हैं स्टूडियो, उसको जो हमने ट्रैक्स रिकॉर्ड किया वो स्टूडियो में डंप होते हैं वहाँ के मशीन में, फिर सिंगर आता है गाता है, फिर हमको कोई लाइव इंस्ट्रूमेंट्स करना है उसके ऊपर डब होता है, फिर मिक्सिंग होती है, फिर फाइनली मास्टरिंग होती है।
हम्म। हम्म हम्म,
तो ये जो फाइनल प्रोडक्ट आप सुनते हो वो वैसे बनता है गाना।
ये ओके, ये तो बहुत अच्छी जानकारी जो आपने हमारे दर्शकों को दी, और मैं भी इससे ये इतनी सरल भाषा में आपने समझाया कि बहुत सारे लोगों के समझ में आ जाएगा।
That's the process.
संतोष जी, हर किसी के जीवन में कुछ ऐसा समय आता है जब उसे आ, एक लाइफ में कुछ ऐसा लगता है कि हाँ उसने कुछ अचीव करा है, या मतलब कहीं पे वो रिकग्निशन मिलती है, या कहीं पे कोई आ, कुछ भी हो सकता है वो। फॉर एग्जांपल, अगर कई बार ऐसा होता है कि कई लोग होते हैं जिनसे हम बहुत एक्सपेक्ट करते हैं और वो सिर्फ हमें ये कहते हैं कि तुम अच्छा काम कर रहे हो, तो हमारे लिए वो भी बहुत बड़ी अचीवमेंट होती है। तो आपकी लाइफ में भी ऐसा ही कुछ हुआ होगा और ऐसी कुछ अचीवमेंट्स होंगी, आ, वो क्या अचीवमेंट्स हैं अगर वो आप हमारे दर्शकों के साथ शेयर।
सबसे पहले जब मैंने जब इनिशियली जब शुरू किया था, बहुत छोटा था, शायद सिक्सटीन सेवनटीन ईयर्स का होगा, तो मैंने जब स्टेज में फर्स्ट टाइम मैंने कीबोर्ड बजाया था, तो उसके लिए मुझे अभी भी याद है, मेरी मॉम उनकी फ्रेंड थी, उन्होंने मुझे शगन के तौर पे मुझे पंद्रह रुपये दिए थे।
ओके।
वो पंद्रह रुपये मैंने अभी भी रखा है। तो अप्रिसिएशन वाली बात जो होती है, उसके बाद फिर जैसे जैसे कोई भी, जैसे जब हमने जब गाने बनाने शुरू किए तो वो पोस्ट कार्ड्स आते थे, फ़ैन मेल्स आते थे, तो अप्रिसिएशन आते थे, कहीं से एमपी से आ रहा है, कोई लिख रहा है, तो हमारी म्यूज़िक कंपनी क्रेसेंडो म्यूज़िक में वो, वो चिट्ठियाँ आती थी हमारे नाम से, तो वो अप्रिसिएशन वाली बात।
हम्म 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 हम्म
और generally if you ask me, वैसे हम लोग we are working behind the scenes, you know, पर्दे के पीछे काम करते हैं हम लोग।
हम्म
So and I am not very you know, वैसे थोड़ा मतलब बहुत उस मामले में थोड़ा शाय हूँ मैं, ज़्यादा कैमरा पे जाता नहीं हूँ मैं।
हम्म
तो हम लोग अपना काम करते हैं।
हम्म और घर चले जाते हैं।
I go to my music room, I do my work, go back, spend time with my family and you know then you know वो वो लाइफ है बेसिकली।
हम्म
सो हाँ, एड्स और कुछ कुछ एड्स है जिसके लिए हमको uh, uh, अच्छे अप्रिसिएशन मिला था। अवार्ड्स चैनल, जैसे चैनल के लिए मैंने uh, ये 2006 की बात है, जेम्स बॉन्ड सीरीज़ आ रही थी, तो उनके लिए मैंने <clears throat> मैंने उन, उनका जो जेम्स बॉन्ड का जो थीम था उसको मैंने जो ट्रैफिक के साउंड्स हैं उसको लेके साउंड डिज़ाइन बनाया था मैंने पूरा हॉर्न्स के ऊपर।
हम्म। हम्म। ओ ओ
हॉर्न्स को लेके मैंने वो सेम चीज़ सैंपल करके उसको वो धुन मैंने ट्रैफिक के साउंड से मैंने बनाया था।
हम्म। हाँ। हम्म।
तो उसके लिए प्लस उसको फिर सरगम में रिकॉर्ड किया, मतलब क्लास इसमें नोटेशंस में उसको रिकॉर्ड किया, आलाप में, फिर इंडियन इंस्ट्रूमेंट्स में रिकॉर्ड किया उसको, वो उसको थोड़ा सा इंडियनाइज करके, और ये जो साउंड डिज़ाइन किया था ट्रैफिक साउंड्स के साथ, तो उसके लिए प्रोमैक्स अवार्ड मिला था, चैनल को मिला था, and for best creation.
हम्म। अच्छा। Hmm.
Achyut Parelkar करके थे जो क्रिएटिव हेड थे वो टाइम पे स्टार, तो उनके लिए किया था, उनका आइडिया था बेसिकली ये, तो एग्जीक्यूट कर पाया।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा।
एंड उसके बाद मैं एक दिन <laughs> एक एक आध साल के बाद मैं एक कुरियर करने के लिए कहीं, तो मैं डीएचएल के कहीं एक जगह पे खड़ा था एयरपोर्ट पे।
हम्म।
हम लोग क्या करते थे, दिल्ली सामान भेजना होता है कुछ भी, तो रात को रिकॉर्डिंग खत्म करके जाते थे हम लोग।
हम्म।
तो मैं खड़ा होता, मेरे बाजू में एक बंदा था, उसके फ़ोन पे वो कॉलर ट्यून बजा।
अच्छा।
तो मैंने इसको पूछा ये आपको कहाँ से मिला? तो थोड़ा सा देखे, अच्छा क्यों आप क्यों पूछ रहे हो? तो मैंने बनाया। तो ये बस लाइक क्या बात कर रही है, अरे मेरे मेरे वो वो जो मेरी भाभी है उसने मुझे हैदराबाद से हैदराबाद से भेजा, वो फिर हमारे यहाँ पर हमारे पूना के भाई तो हमने उनको भेजा, तो वो हम, तो ये ऐसे पूरा सर्कुलेट होना वो टाइम पे शुरू होते है, कहाँ से लीक हुआ मुझे नहीं पता।
हम्म।
उसके बाद एक आध साल पहले की बात है, हमारा जो म्यूजिक ग्रुप है, music composers association of India, तो उसमें ग्रुप में किसी ने डाला ये, तो इंडियनाइज वर्जन सुनो करके, तो बहुत वायरल हुआ वो हर जगह से, मुझे सिंगापुर से, अमेरिका से, जहाँ जहाँ से हमारे जो रिलेटिव्स हैं, तो वो लोग मुझे भेजते थे, तो मैं उनको भेजता था कि ये मैंने किया है, तो वो बोलते अच्छा आपने किया ये, तो हाँ, तो दैट्स ये these are things you know, कितने साल पहले की बात है, 2006 में किया था मैंने।
हम्म। हाँ जब लोगों ने हाँ, आपने किया। हाँ हाँ। हाँ। हम्म।
अब अब आप सोचो इतने 14-15 साल के बाद और कोई ऐसा भेजता है, तो then I to send in my groups, you know, मैंने किया था, उसके और वर्जन थे, बट ये कहाँ से लीक हुआ मुझे पता नहीं।
सिक्सटीन।
मैं दिल्ली आया हूँ, अब आपको मैं मिला through my very close friend mister Jaspal Moni ji, जो मेरे हिसाब से is one of the finest composers and एक जैसे बोलते हैं ना म्यूज़िक, हर एक चीज़ का म्यूज़िक में समझ होना, क्लासिकल वेस्टर्न
हाँ हाँ जी हाँ जी हाँ जी। हम्म। हम्म।
गायकी का जो अंग होता है उनका, जिस तरीके से वो गाना गाते हैं, जिस तरीके से वो कंपोज करते हैं, वो शायद ही मैंने किसी को इतना अच्छा अपने फील्ड में करते हुए देखा है।
हम्म। हम्म।
And I am thankful to God that I met him and I we we are working together for the past twenty years. और uh, आप आप आपको भी मैं मतलब उनके थ्रू ही मिला, and thank you so much.
Thank you thank you so much sir.
And ये ये मतलब yes I have learn a lot from him, अभी भी सीख रहा हूँ उनसे मैं। सो uh, ये ये दो तीन लोग हैं मेरे लाइफ में, जैसे मनोहर अय्यर जी जो मेरे मेंटर हैं, मोनी जी वो भी मेंटर से कम नहीं है मेरे लिए बस।
Hmm.
And thank you for having me on the show Brijesh ji, God bless you.
Thank you so much.
आ, मैं अपने देखने वाले दर्शकों को यही बोलूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, जो कि ऐसे गुणी लोगों को, गुणी कलाकारों को हम आपके सामने ला सकें और उनके जीवन से, जीवन के जो उनके उतार चढ़ाव, उनके जो एक्सपीरियंस है, उनसे हम कुछ सीख सकें। और इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।
Thank you.